Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियाँ, ईश्वर करे आपकी लाइफ खुशियों से भर जाए। तो डियर, आज का टॉपिक है थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन है, करंट एनर्जी क्या है अभी फिलहाल आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी कैसा फील कर रहे हैं, थर्ड पार्टी और पार्टनर की एनर्जी क्या है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि थर्ड पार्टी और पार्टनर की एनर्जी क्या है, क्या चल रहा है दोनों के बीच में। अगर आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो ही ये वीडियो देखिएगा, वरना मत देखिएगा। डियर, यहाँ पर कार्ड्स बता रहा है कि थर्ड पार्टी और दोनों के बीच में जो सिचुएशन है वो अच्छी नहीं दिखाई दे रही है, बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है और रिश्ता बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स में दिख रहा है, बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। रिश्ते में बहुत सारे उतार चढ़ाव आ गए हैं। शायद ये रिश्ता ख़त्म होने के कगार पे मुझे दिखाई दे रहा है। एक तरह से कर्मा इनको भुगतने को मिल रहा है। तो कुछ तो कर्म, कार्मिक रिलेशनशिप है। थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है डियर, यहाँ पर थ्री ऑफ वॉन्ड्स है और यहाँ पर हमारे पास में जो कार्ड्स आया है वो कार्ड्स है फोर ऑफ पेंटिकल्स। ठीक है, फोर ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। यहाँ से हमारे पास में एट ऑफ सोर्ड्स है। एट ऑफ सोर्ड्स के बाद में हमारे पास में नेक्स्ट कार्ड जो है वो है queen of swords. Okay, queen of swords की एनर्जी आ रही है। थर्ड पार्टी इशू यहाँ रहा है और डियर थर्ड पार्टी इशू के साथ साथ मुझे चीजें यहाँ पर ब्लॉकेजेस बहुत दिख रहे हैं, बहुत सारी चीजें खराब हुई है, वो मुझे यहाँ पर दिख रहा है। ठीक है, देखिए यहाँ पर जो एनर्जी है उस एनर्जी में ये दिखाई दे रहा है, बॉटम की एनर्जी क्या बताती है वो हम देखेंगे, लेकिन सबसे पहले तो डियर यहाँ पर जो एनर्जी दिखाई दे रही है उसमें दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी का मुझे बहुत कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है एक तरह से कि थर्ड पार्टी पार्टनर पर विश्वास नहीं कर पा रही, विश्वास टूटा है। थर्ड पार्टी का पार्टनर पे से विश्वास टूट गया है या फिर पार्टनर का थर्ड पार्टी पे से विश्वास टूट गया है। दोनों ही एक दूसरे पर विश्वास नहीं कर पा रहे और दोनों को ही भरोसा नहीं रहा है। डियर, यहाँ पर साइन की बात करी जाए तो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस की एनर्जी दिखाई दे रही है और डियर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस है और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, वो भी थोड़ा सा है। ठीक है, तो बात करी जाए डियर तो देखो सबसे स्ट्रांगली तो यहाँ पर जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी है। बात करें तो डियर थर्ड पार्टी पार्टनर पर ट्रस्ट नहीं कर पा रही है। थर्ड पार्टी के पार्टनर पर ट्रस्ट करने के जो था वो ख़त्म हो गया है। थर्ड पार्टी अब बिल्कुल भी भरोसा नहीं कर पा रही। दोनों के संबंध जो हैं, दोनों का रिलेशनशिप जो है उसमें बहुत सारे दिक्कतें आ गई है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ गई है, अड़चन दिखाई दे रही है इन दोनों के संबंध में। तो अगर थर्ड पार्टी और पार्टनर पहले एक थे तो ये रिश्ते में बहुत सारे ब्लॉकेजेस, बहुत सारा उतार चढ़ाव, बहुत सारी अड़चने मैं देख रही हूँ। बातें कम हो गई है डियर, कम्युनिकेशन जो हुआ करती थी अब वो बातें यहाँ पर नहीं हो रही है। थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में बातें पूरी तरह से बंद सी हो गई है थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। मतलब से मतलब की बातें होने लगी है, एक तरह से मतलब से मतलब की बातें हो रही है। रिश्ता जो है वो खराब हो गया है अचानक से। देखो मतलब से मतलब की बातें हो रही है, मतलब कि जितना थर्ड पार्टी को ज़रूरत है उतना थर्ड पार्टी बात करती है, जितना आपके पार्टनर को लगता है उतनी बातें आपके पार्टनर कर रहे हैं। तो दोनों ही अपनी ज़रूरत के हिसाब से एक दूसरे से बातें करते हैं, अपनी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ें कर रहे हैं। बाकी यहाँ पर रिश्ता जो है उसमें बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आ गया, बहुत बड़ा चेंज आ गया, बदलाव आ गया है और ये रिश्ता पूरी तरह से ख़त्म होने की कगार पे आ चुका है। ऐसा यहाँ पर दिख रहा है। रिश्ता खराब हो गया अचानक से और ये रिश्ते को लेकर थक गए हैं दोनों ही, ऐसा दिख रहा है। टायर्ड हो गए हैं पार्टनर भी थर्ड पार्टी को लेकर और थर्ड पार्टी भी टायर्ड हो गई है। रिश्ते में वो बात नहीं है, पहले जैसी बात अब रिश्ते में नज़र नहीं आ रही है थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में। वो रोमांस, वो डेट पर जाना, वो बातों में एक नेचर अलग झलकना, वो बात अब दोनों को नहीं फील हो रही है। तो उस फीलिंग्स को वापस से जगाना चाहते हैं, रोमांटिक फीलिंग्स रख रहे हैं आपके पार्टनर। कैसे आगे बढ़ें, कैसे चीज़ों को सही करें, कैसे ये रिश्ता आगे बढ़ सकता है या नहीं बढ़ सकता है, उन चीज़ों को सोचते हुए फोकस कर रहे हैं आपके पार्टनर, है ना। ठीक रहेगा या नहीं रहेगा ये रिश्ता, आगे बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, इन सब चीज़ों को लेकर आपके पार्टनर को डाउट है, परेशान हो रहे हैं। ये लोगों में दूरी भी आई है पार्टनर और थर्ड पार्टी में बहुत ज़्यादा गैप में देख रही हूँ, कुछ चीज़ों को लेकर आइसोलेशन वाला गैप दिखाई दे रहा है। और डियर थर्ड पार्टी और पार्टनर अपने लाइफ को बनाने में लग गए हैं। थर्ड पार्टी और पार्टनर अपने लाइफ के साथ साथ अपने रिलेशनशिप को बनाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वापस से वो उस रिश्ते को सही कर सकें वापस से, क्योंकि थर्ड पार्टी की भी ज़रूरतें आपके पार्टनर से पूरी होती रहती है। इसीलिए ये लोग वापस से झगड़ते हैं, लड़ते हैं और फिर एक पूरे हो जाते हैं। थर्ड पार्टी और पार्टनर अपने काम में कहीं ना कहीं बिजनेस में, सक्सेस में पूरा फोकस अपना इन्हीं चीज़ों पर कर रहे हैं। थर्ड पार्टी भी अपनी परेशानियों को देख रही है, परेशान हो चुकी है रिश्ते के उतार चढ़ाव को देखकर, सिचुएशन को देखकर बहुत ज़्यादा थर्ड पार्टी। लेकिन अभी ऐसा दिखाई दे रहा है कि पार्टनर अपने काम में, बिजनेस में फोकस कर रहे हैं और थर्ड पार्टी भी अपने बिजनेस और अपने कैरियर, अपने सक्सेसफुल लाइफ को बनाने में लग गई है ये थर्ड पार्टी, है ना, बिजी रह रही है ये थर्ड पार्टी। इन दोनों के बीच में मुश्किलें बहुत रही है, संघर्ष भी रहा है और डियर दोनों में पास्ट अच्छा रहा। ऐसा नहीं है कि पास्ट अच्छा नहीं था, दोनों में पास्ट में बहुत प्यार था, उन लोगों को अच्छा रिलेशनशिप लगता था, रियूनियन था, बहुत सारी चीज़ें थी। लेकिन अचानक से सडन यहाँ पर death ka card है, अचानक से ये रिश्ता बिखर सा गया, अचानक से इस रिश्ते में ब्लॉकेजेस आ गए, अचानक से ये रिश्ता टूटता चला गया। वो चीज़ मुझे दिखाई दे रही है। दोनों में पास्ट अच्छा रहा, पर अभी दोनों जो क्लोज आए, दोनों एक दूसरे के नज़दीक आए, अब इन दोनों की वो नज़दीकियाँ, वो दिक्कतें अब ऐसी हो गई है कि इन दोनों की नज़दीकियाँ बहुत बड़ी दूरियों में बदल गई है। ठीक है, थर्ड पार्टी और पार्टनर में कोई तीसरे की एंट्री हुई है। थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर थे, पर पार्टनर के अलावा थर्ड पार्टी की ज़िंदगी में कोई और भी इन्वॉल्व हो गया है। मैंने कहा ना, कोई तीसरा पर्सन थर्ड पार्टी की ज़िंदगी में आ गया है, जिसके पास है आपके पार्टनर से ज़्यादा पैसा, जिसके पास है आपके पार्टनर से ज़्यादा रुतबा, आपके पार्टनर से ज़्यादा पावर, स्मार्टनेस, सब कुछ है। और थर्ड पार्टी का दिल जो है ललचा गया है आपके पार्टनर को छोड़। थर्ड पार्टी पिघल रही है उस नए बंदे की तरफ, उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही है। थर्ड पार्टी को किसी तीसरे में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट फील हो रहा है। और डियर पार्टनर ने थर्ड पार्टी के जीवन में जब से उस थर्ड पर्सन की मौजूदगी को महसूस किया, उस थर्ड पर्सन को महसूस किया है, तब से आपके पार्टनर बहुत कुछ समझ रहे हैं कि मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आप दोनों का रिश्ता टूटा है। आपके पार्टनर जान गए हैं कि थर्ड पार्टी क्या है और डियर आपके पार्टनर को ये भी पता चल चुका है कि थर्ड पार्टी ने उनकी लाइफ में कैसे दूरियाँ लाई है, या फिर आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को टाइम देकर सबसे बड़ी गलती कर दी, क्योंकि आपके पार्टनर ये समझ गए हैं कि ये थर्ड पार्टी लॉयल तो बिल्कुल भी नहीं है, इसके जीवन में भी कुछ कोई और है। जब आपका पार्टनर लॉयल नहीं था, आपका पार्टनर ने थर्ड पार्टी लाई, तो थर्ड पार्टी आपके पार्टनर की ज़िंदगी में क्यों थर्ड पार्टी नहीं लाएगी? लाएगी, हंड्रेड परसेंट लाएगी और लेके आई है। उसी बात का आपके पार्टनर को हो रहा है दर्द। दूरी आ गई है तीसरे की वजह से रिश्ते में, रिश्ता टूट रहा है, रिश्ता बिखर रहा है। पार्टनर को लगा कि थर्ड पार्टी उनको चीट कर रही है, पार्टनर को महसूस हो रहा है, पार्टनर को फील हो रहा है कि थर्ड पार्टी किसी और रिलेशनशिप में अपने एफर्ट्स लगा रही है, थर्ड पार्टी किसी तरह से आपके पार्टनर को चीट कर रही है, धोखा दे रही है। पार्टनर यहाँ किसी के कहने में, बहकावे में बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। थर्ड पार्टी को अपने से अलग कर बैठे हैं आपके पार्टनर, क्योंकि आपके पार्टनर को चुभ रहा है थर्ड पार्टी की ज़िंदगी में किसी और पर्सन की एंट्री। आपके पार्टनर देख नहीं पा रहे हैं कि वो थर्ड पार्टी आपके पार्टनर की आंखों में धूल झोंक कर आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं चीट करके किसी और के साथ में एंजॉय करे। तो यहाँ पर आपके पार्टनर को या तो किसी ने थर्ड पार्टी के बारे में इंफॉर्मेशन दी है या फिर धोखा दे रही है ये थर्ड पार्टी, आपके पार्टनर को बहकाया गया है या फिर किसी के कहने में आकर, बहकावे में आकर थर्ड पार्टी को अपने से अलग कर बैठे हैं आपके पार्टनर। वैसे तो ये पार्टनर कभी अलग नहीं करना चाहते थे थर्ड पार्टी को, लेकिन ये कच्चे कान का इंसान है। आपके बारे में भी इसने काफ़ी अफवाह उड़ाई, गलत गलत बातें बोली, गलत चीज़ें बोली, लेकिन आज ये थर्ड पार्टी को भी उसी नज़रिए से देख रहा है, उसी नज़रिए से थर्ड पार्टी को बुरा भला बोल रहा है। देखिए, और जो भी इसको कान भर रहा है ना, उसने ही आपके और इनके रिश्ते में भी दरार डलाई थी। देखिए, दूर कर दिया आपको, अलग कर दिया बहकावे में आकर थर्ड पार्टी के। रोमांटिक संबंध रहा है थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर का। तो हर बात हर किसी से रेजोनेट तो नहीं करेगी, पर कुछ लोगों का फिजिकली रिलेशनशिप थर्ड पार्टी के साथ में स्ट्रांगली रहा है। पर अब डियर, इन दोनों के बीच में झगड़े ज़्यादा हो रहे हैं, एक दूसरे पर डाउट ज़्यादा हो रहे हैं, एक दूसरे को लेकर शक की बुनियादें बनाई जा रही है, चीटर कहा जा रहा है। अपनी लाइफ पर फोकस कर रहे हैं आपके पार्टनर। इन दोनों को लगता है कि ये ज़्यादा टाइम रिश्ता नहीं चला पाएंगे, क्योंकि इस रिश्ते में लॉयल्टी है ही नहीं और एक दूसरे की ज़रूरत को ये पूरा कर ही नहीं सकते। तो इस रिश्ते में एफर्ट डालने से या फिर इस रिश्ते को आगे खींचने से कोई फ़ायदा नहीं है। इस रिश्ते में सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम ही रहेगी। तो यहाँ पर दिख रहा है कि ये रिश्ते में पहले ही इतने प्रॉब्लम रहे हैं, पहले ही इतने ज़्यादा शक, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स रही है कि विश्वास कर पाना अब आपके पार्टनर के लिए बहुत महंगा पड़ रहा है। थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में विश्वास की कमी दिखाई दे रही है। थर्ड पार्टी पार्टनर से कहीं ना कहीं डिटैच हो रही है, क्योंकि आपके पार्टनर पर थर्ड पार्टी बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं करती है, बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं करती है डियर। ये दिख रहा है। झूठ बोला गया तो क्या रिश्ता आगे चलेगा? नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ पर दिख रहा है जब कोई कान का कच्चा इंसान हो जिसको विश्वास नहीं है तो उनका रिश्ता कैसे, कैसा रिश्ता है, कैसे वो रिश्ता आगे बढ़ेगा। देखो, थर्ड पार्टी अपने आप को, अपनी लाइफ को सेट करने के लिए लगी हुई है। थर्ड पार्टी की ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि थर्ड पार्टी अपनी मेहनत से, अपनी लाइफ से, अपने लाइफ को कहीं ना कहीं सेट करना चाहती है। ठीक है, काफ़ी मेहनत कर रही है डियर ये थर्ड पार्टी। इसको कभी विश्वास नहीं होगा, पार्टनर पर ट्रस्ट नहीं है थर्ड पार्टी को। एकदम से ये दिख रहा है थर्ड पार्टी को लगता है कि ये पार्टनर से कहीं ना कहीं जो चीज़ें इसे मिली है वो मतलब उसके लिए थर्ड पार्टी के लिए पूरी तरह से आ, और ज़्यादा चाहत है उसको थर्ड पार्टी को, है ना। जो चीज़ें आपके पार्टनर से मिली है वो नहीं चाहिए उसे, और कुछ चाहिए। मतलब कहते हैं ना कि इसका मन नहीं भरा, और भी चीज़ें चाहिए। पर ये पार्टनर थर्ड पार्टी के लाइफ से दूर चले जाएंगे। आपके पार्टनर ने डिसीजन कर लिया है, उनको इस थर्ड पार्टी की लाइफ में नहीं रहना है, उनको इस थर्ड पार्टी से दूरी बनानी है, क्योंकि कर्मा है डियर। तो कर्मा का कार्ड यही बता रहा है कि कर्मा इनको भुगतना पड़ेगा, फिर उसका जीवन सुधरेगा। और डियर पास्ट लाइफ कनेक्शन मुझे यहाँ पर दिख रहा है थर्ड पार्टी और पार्टनर का, इसलिए ये चीट करते हैं, इसलिए ये एक दूसरे को धोखा देने के बावजूद एक दूसरे के बहुत नज़दीक रहते हैं और छोड़ नहीं पाते हैं। इनका और आपके पार्टनर का कार्मिक रिलेशनशिप भी है। ये क्लियरिटी चाहती है थर्ड पार्टी पार्टनर से, थर्ड पार्टी पार्टनर से बहुत कुछ चाहती है। दोनों में प्यार तो था डियर, प्यार तो है, पर ऐसा दिखाई दे रहा है एज डिफरेंस बहुत है और दोनों पैसा कमाने में लगे हैं, समय को अच्छा करने में लगे हुए हैं, अपने ऊपर काम करने में लगे हुए हैं दोनों, और वेट कर रहे हैं। वेट समझ रहे हैं आप, सच सामने आए डियर, ये दोनों जानते हैं। ये दोनों ये भी चाहते हैं कि सच एक दूसरे का सामने आ जाए और एक दूसरे को छुटकारा मिल जाए, आपका पार्टनर अपने रास्ते और आप अपने रास्ते। तो ऐसी चाहत को लेकर ये थर्ड पार्टी कहीं ना कहीं चल रही है और आपका पार्टनर भी चल रहा है। ये दोनों जानते हैं कि ये रिश्ता छुपाकर चलाना पड़ेगा, क्योंकि थर्ड पार्टी का जो रिश्ता है वो एक नाजायज़ रिश्ता है और आपके पार्टनर इस रिश्ते को नाम नहीं दे सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते हैं, धोखाधड़ी से ये रिश्ता चल रहा है। पर आपके पार्टनर समझदारी दिखा रहे हैं कि ये रिश्ता वो समाज के सामने नहीं ला सकते हैं, है ना। इस रिश्ते में वो दुनिया को, समाज को नहीं बता सकते हैं। देखो ये इंसान जो है थर्ड पार्टी और पार्टनर समाज के सामने आके एक रिश्ते में नहीं रह सकते, एक रिश्ते में नहीं रह सकते हैं। और डियर दुनिया के सामने एक पार्टनर की तरह आ, नहीं रहा जा सकता, क्योंकि यहाँ पर दुनिया क्या कहेगी, समाज क्या कहेगा, वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। दुनिया बहुत बड़ी आ, दिखाई दे रही है। ऐसा कि देखो एक तरह से मैं बोलूँ ना तो आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी को पता है कि दुनिया ने अगर बातें बनाना शुरू कर दी थर्ड पार्टी और पार्टनर की, तो पार्टनर की धज्जियां उड़ जाएगी, उसकी रिस्पेक्ट की, उसके प्यार की, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही है।
आप लोगों के बीच में जो थर्ड पार्टी है और पार्टनर, इसके बीच में कास्ट इशू कहीं ना कहीं बड़ा मैटर बनने वाला है। और अब आपके पार्टनर अपने स्वास्थ्य पर फोकस करेंगे, आपके ऊपर फोकस करेंगे, अपने रिलेशनशिप पे फोकस करेंगे। और डियर मेजर कारण यहाँ पर यही दिख रहा है कि इन दोनों के अलग होने का चांस जो है वो कोई थर्ड पर्सन है, किसी थर्ड पर्सन के कारण ही आप इन दोनों में दिक्कतें आई है। प्रपोजल आ, मिला भी है डियर थर्ड पार्टी को, ये मुझे दिखाई दे रहा है, इसलिए वो पार्टनर के साथ में रिलेशन को लेकर कोई एफर्ट नहीं डालना चाहती, क्योंकि थर्ड पार्टी को किसी अच्छे बंदे से यहाँ पर ऑफर मिला है, पैसे वाला हो सकता है और कोई तो ऑफर है डियर, इसके लिए ये आगे बढ़ रही है। कुछ तो इसको अपॉर्चुनिटी हाथ लग रही है, कुछ तो सक्सेस है जिसके लिए ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को छोड़कर आगे बढ़ रही है। देखिए आपके दिमाग में पार्टनर फिट हो चुके हैं, आप पार्टनर को भूल नहीं पाते हैं, बहुत ज़्यादा मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। देखो थर्ड पार्टी और पार्टनर को लगता है पार्टनर टाइम पास करते हैं, पार्टनर जो है चीज़ों को समझते नहीं है। पास्ट में आपके पार्टनर ने ऑप्शन की तरह आपको रखा, पास्ट में आपके पार्टनर ने ऑप्शन की तरह आपके साथ में चीज़ें करी है डियर। सोचते तो हैं डियर आपके पार्टनर आपके बारे में नहीं बताते हैं आपको, आपके पार्टनर खुद सब कुछ मैनेज करना चाहते हैं, खुद सब कुछ सही करना चाहते हैं, वो वाली एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। जिद्दी है, मिलना तो चाहते हैं आपके पार्टनर आपसे, कहीं ना कहीं कनेक्ट करना चाहते हैं, पर डियर थर्ड पार्टी में उलझे हुए आज भी है। अगर आप सोचें कि नहीं आपका पार्टनर जो है वो यहाँ पर एक तरह से मैं बोलूँ तो आप सोचोगे कि ये आपकी तरफ आ रहा है, आना तो चाहता है, आपको नज़र भी रखता है, आपको स्पाई भी करता है, पर एक साथ ये भी दिखाई दे रहा है कि ये पार्टनर जो आप पे नज़र रख रहा है, ये पार्टनर जो आप पर फोकस कर रहा है, अभी भी थर्ड पार्टी में उलझा हुआ है, अभी भी इस थर्ड पार्टी के कंट्रोल में है और बैलेंस करने की कोशिश कर रहा है और डियर उस थर्ड पार्टी पर भी नज़र रख रहा है। थर्ड पार्टी को कमिटमेंट नहीं दिया है, पर अट्रैक्शन इस थर्ड पार्टी की तरफ आपके पार्टनर का मुझे स्ट्रांगली नजर आ रहा है। थर्ड पार्टी और पार्टनर में कहीं ना कहीं हिम्मत की कमी है और डियर ये पार्टनर समाज के सामने, दुनिया के सामने इस रिश्ते को नहीं ला सकते, नहीं ला सकते तो नहीं ला सकते। थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में बहुत सारी चीज़ें मुझे दिखाई दे रही है एक तरह से कि थर्ड पार्टी और पार्टनर आखिरकार इन दोनों के बीच में क्या चल रहा है। दोनों के बीच में बहुत बुरी सिचुएशन चल रही है, बहुत बुरी लाइफ इन दोनों की हो रखी है। तो थर्ड पार्टी भी अभी अपने कर्मों को रो रही है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, आ, अकेले में बैठकर बहुत सोच रही है, स्ट्रगल लाइफ है, पैसे वाला बंदा आ तो गया है इसकी ज़िंदगी में, पर डियर बहुत जल्द इसको मूव ऑन करना पड़ेगा।